नमस्कार दोस्तों, YouTube चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे प्रोग्रेसिव कैविटी पंप्स के बारे में। इन पंप्स को रोटो पंप भी बोलते हैं। इन पंप्स में फेलियर होने के क्या कारण होते हैं वो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इन पंप्स का यूज मोस्टली विस्कस और स्लरी लिक्विड्स को ट्रांसफर करने के लिए किया जाता है और ज्यादातर ये पंप आपको food, beverage, chemical, oil and gas और ईटीपी प्लांट्स में देखने को मिल जाएंगे। तो आज की वीडियो का लाइक का टारगेट रखा है हमने 500 लाइक, तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो सबसे पहला रीजन है फ्लूइड का टेम्परेचर। रोटर और स्टेटर के बीच में जो क्लियरेंस होता है वो बहुत ही कम होता है और जो फ्लूइड हम उसमें यूज कर रहे हैं अगर उसका टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो वो स्टेटर की रबड़ को डैमेज कर देता है, इसलिए स्टेटर की रबड़ फूल सकती है। अगर टेम्परेचर में बहुत ज़्यादा वेरिएशन है तो भी स्टेटर की रबड़ जो है वो डैमेज हो जाती है। तो हमें ये ध्यान में रखना है कि जो फ्लूइड हम यूज कर रहे हैं उसका टेम्परेचर कांस्टेंट रहना चाहिए और टेम्परेचर के अकॉर्डिंग ही हमको स्टेटर की जो रबड़ होती है उसके मटेरियल की सिलेक्शन करनी चाहिए कि हमको नाइट्राइल यूज करना है, ईपीडीएम यूज करना है या फिर वाइटन यूज करना है। नंबर सेकंड रीजन है ड्राई रनिंग। जब कोई पंप बिना लिक्विड के चलता है तो उसको हम ड्राई रनिंग कहते हैं। ड्राई रनिंग होने से रोटर और स्टेटर के बीच में फ्रिक्शन बढ़ता है और उसका टेम्परेचर भी बढ़ता है। इससे स्टेटर की जो रबड़ है वो फट जाती है और स्टेटर की रबड़ कहीं-कहीं से नरम हो जाती है और इस रबड़ के छोटे-छोटे टुकड़े लिक्विड में मिक्स हो जाते हैं। थर्ड रीजन है अब्रेसिव फ्लूइड। ज्यादा अब्रेसिव फ्लूइड भी धीरे-धीरे स्टेटर की रबड़ को डैमेज कर देता है। इससे स्टेटर और रोटर के बीच में क्लियरेंस बढ़ जाता है और रोटर के ऊपर काफी मार्किंग के निशान भी आ जाते हैं। ये रोटर और स्टेटर में क्लियरेंस बढ़ने के कारण जो फ्लो रेट है उसमें भी कमी आ जाती है और जो प्रेशर है उसमें भी कमी आ जाती है और जो स्टेटर के ऊपर वाइब्रेशन लेवल है वो भी धीरे-धीरे बढ़ जाता है। फोर्थ रीजन है कैविटेशन। अगर पंप को प्रॉपर फ्लूइड नहीं मिलेगा सक्शन लाइन में तो इससे भी आपको काफी जो प्रॉब्लम्स है वो फेस करनी पड़ेगी, जैसे कि पंप में वाइब्रेशन बढ़ जाएगी, उसमें पॉपिंग साउंड आने लगेगा और फ्लो में भी कमी आ जाएगी। फिफ्थ रीजन है केमिकल अटैक। पंप की सीआईपी के दौरान यानी उसकी क्लीनिंग के दौरान हम पानी में केमिकल डाल के उसकी सीआईपी करते हैं। केमिकल्स यूज ज्यादातर किए जाते हैं नाइट्रिक एसिड, सल्फोमिक एसिड। तो ये जो केमिकल हैं ये भी धीरे-धीरे स्टेटर की रबड़ और रोटर के फेस को डैमेज कर देते हैं। तो दोस्तों ये पांच रीजन थे रोटो पंप यानी प्रोग्रेसिव कैविटी पंप्स के फेल होने के। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो को मैं आपको कुछ ना कुछ सीखने को जरूर मिला होगा। तो वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। Thanks for watching.